आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में हम रेलवे गुरूप डी में आई हुए पांच ऐसे सवालों की चर्चा करेंगे जो 7 बार रेलवे गुरूप डी की परिच्छा में आई हुए है ये 7 बार किस तरीके से आई हुए है ये कभी पटना यही पांच सवाल घुम फिर करके आए हुए है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाश्ट तक देखिए ताकि ये पाचो सवालों के बारे में आप अच्छे तरीके से जान सके और इसे तैयार कर सके तो सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पर दिख रहा है कि इस तरीके से दिय प्लस प्लस के माध्यम से तीन बार लिखा हुआ है चार प्लस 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 गुड़े अब यहां आते हैं यह चीज़ चार बार लिखा है तो चार गुड़े छे पे घात पांच बटा यह चीज़ तीन बार है तो तीन गुड़े दो पे घात पांच बराबर दो पे घात यन आप समझ रहे होंगे मुझे उमीद है कि आप अच्छे तरीके से समझ रहे ह आगे देखते हैं तीन से यह तीन कट जाएगा दो से चार कट जाएगा तो आएगा कितना दो आएगा तीन तीन कट गया दो कट गया अब आप यहाँ पर देखेंगे तो अब यहाँ पर देखेंगे तो चार पर घाट 5, चेपे घाट 5, तीन पर घाट 5, तीन पर घाट 5, दो पर घाट 5, एक, दो उपर है, दो संख्याओं के उपर घाट 5 उपर है तेह निday 4 गुड़े 7, और नीचे भी दो संख्याओं, तीन और दो तो तीन गुड़े दो इसके उपर घात हमें कठा पांच लगा सकते हैं क्योंकि पांच गात इस पर भी है इस पर भी है इस पर भी है और इस पर इस पर इस पर चारों पर पांच गात है और गुड़े यह हमारा दो अकेला बच रहा है बराबर दो पे घात यन आप समझ सकते ह दो से चार कटेंगे तो दो होगा और इस तीन से छे कटेंगे तब ही दो होगा यानि दो गुड़े दो होगा ये तो दो पे घात दो इसके उपर घात कितना पांच अगुड़े दो बराबर दो पे घात कितना यन थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं तो दो पे घात दो पच्चे दस हो जाएगा दो पे घात दस गुड़े दो बराबर दो पे घात यन तो यहां पर लिख सकते हैं दो पे घात इस पर भी एक घात है दो पे घात 11 बराबर दो पे घात यन तो यहां से दो और दो कैंसिल हो जाएगा यन कमान कितना आ जाएगा य तो यहां हमें विकल्प में दिया हुआ है 10, 11, 12, 13, यह दूसरा विकल्प 11 वाला हमारा सही है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे अभी सेयर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं कियें तो अभी चैनल सब्सक्राइब करें उसके बाद सव नमबर दो को हल करते हैं और आज के दूसरा सवाल है कि यदि A by 3 बराबर B by 4 बराबर C by 7 तो A plus B plus C by C का मान कितना होगा यह चार भी कल्प है यह सवाल RRB पटना में पूछा गया था और इसे साल्फ करने के लिए हम इन तीनों को बराबर मान लेंगे के तो A by 3 equal to K मानिए तो A equal to होगा 3 के A equal to होगा 3 के B equal to इसी तरीके से हो जाएगा 4 के और C equal to हो जाएगा 7 के अब इसमें हम value अगर put करें A, B, C का तो हो जाएगा 3 के plus B की value यहां से लेंगे 4 के, plus C की value यहां से लेंगे 7 के, by C की value फिर से लेना है आपको 7 के तो 3 के 4 के 7 के जोड़ दे तो यह 3, 4, 7, 7, 14 के हो गया, बटे यहां पर भी 7 के, के से के कट गया, 7 से 14 कट गया आ गया दो तो यह हमारा विकल्प, पहला विकल्प सही है, इस तरीके से इस सवाल को भी हमने बहुत ही कम समय में हल कर दिया अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते हैं, सवाल लंबर 3 लेते हैं, यह सवाल भी रेलवे ग्रूप D की परिच्छा में पुछा गया था, इसके लिए हैं, आपर 4 भी कल्प दिया हुआ है, इससे सल्प करने के लिए बहुत ही, हम अलग तरीके का इस्तिमाल करेंगे हम लिख देंगे यहां पर 999 प्लस 1 बटा साथ, और इसको लिख देंगे इसी तरीके से 999 प्लस 2 बटा साथ, यहां पर 999 प्लस 3 बटा साथ, प्लस 999 प्लस 4 बटा 5, प्लस 999 प्लस 5 बटा साथ, प्लस 999 प्लस 6 बटा साथ, अब आप यहां पर यह देखिए कि कि कितनी बा 999 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 बार है, तो इसी हम लिख सकते हैं, 6 गोड़े 999 पलस अब इन 1 बटा 7, 2 बटे 7, फ्लस 3 बटे 7, फ्लस 4 बटे 7, फ्लस 5 बटा 7, फ्लस 6 बटा 7, अब इन संक्याओं को हमें जोड़ना है, तो हर तो बराबर है, तो हर का LC हम लेनेने ने, सीधे उपर से ही जोड़ेना है तो इसको जोडने का तरीकर प्लस एकईस बटा साथ। नौशन निननदे में उड़ा कर देये हम तो चैनोव चगुन को चार असिल पांच चैनोव चगुन पांच ओंच को नौशन पांच पिर से आया ओंसाथ यह यह के नहीं है फ्लस साथ से किस काटेंगे आप तो आपको मिलेगा तीन तो इसको इसमें जोड देते हैं यह चाहरा आवे में तीज जट देंगे थो जागा सता आवे यहाँ पर पहला भी कलब इसका एंसर होगा तो इस तरीके से इस तरह के प्रशनों को बड़े असानी से हल कर सकते हैं इसमें कोई ज्यादा कैलकुलेशन नहीं है बस 999 अलग हो गया एक बट शाथ दूबट शाथ साथ इस तरीके की चीज अलग हो गई तो इस तरीके से हम इसका अंसर बहुत जल्दी प्राफ्ट कर लिए अब हम चौथा क्वेश्चन साल करेंगे रेलवे गुरूप डी की परिच्छा में यह भी सवाल आया हुआ था काफी लंबा दिख रहा है गर इसका LCM ले तो काफी लंबा हो जाएगा काफी टफ हो जाएगा इसके लिए भी एक ट्रिक है बहुत ही अच्छी ट्रिक इस तरीके के सवाल को हल करने के लिए हम एक ट्रिक अपनाएंगे वो ट्रिक कब काम करेंगे जब इस तरीके से दिया हो नीचे 20, 30, 42, 56 मतलब यह है कि 20 का ऐसा गुड़न दोड़ी है कि बुड़ा करने पर 20 प्राप्त हो और गटाने पर एक प्राप्त हो तो 45, 25, 5000 घटाएंगे तो भी एक आएगा 35, 30, 13, घटाएंगे 1 गया 6000, 42, घटाएंगे तो एक आएगा इसका मादलब हम इसे ऐसे लिख सकते हैं इसको 1 भटा 20 को लिख सकते हैं 1 भटा 4- एक बटा पाँच ध्यान दीजी कैसे लिख सकते हैं जब लेल सी हम लेंगे तो पांच ओक 20 आएगा पांच एक ने पांच चार एक ने चार पांच वेट चार गटेगा एक बटे 20 ये आएगा प्लस इसको भी पांच एक 30 होता तो एक बटे 5 माइनस एक बटे 6 क्योंकि पांच प्लस इसको लिख सकते हैं 6 सते 42 यानि एक बटा 6 माइनस एक बटा 7 इसको लिख सकते हैं 7 वाटे 56 होता यानि एक बटा 7 माइनस एक बटा 8 प्लस एक बटा 8 माइनस एक बटा 9 प्लस एक बटा 9 माइनस एक बटा 10 प्लस एक बटा 10 माइनस एक बटा 11 प्लस एक बटा 11 माइनस ऐगंट से देखाएं किए गड़े बाटे लाइन के दूब अब यहां पर आसानी से आफेज़ा is अब सकते यह कट गया प्याँ करते करते खते और लाष्ट तक होंचेंगे लाष्ट णंग्या बचेंगी एक बच लिक्तिमक Wohem बचेगा तो बारह और चार का लगुत तब हम लेते हैं तो बारह आएगा चार से बारह को भाग देंगे तो आएगा तीन माइनस बारह से बारह भाग देंगे तो आएगा एक तीन में से एक घटा देंगे तो दो बटा बारह काट देंगे एक बटा च्छे तो यहनि इसका व सवाल भी railway group D की परिच्छा में आया हुआ था इसे भी हम लोग बहुत ही कम समय में हल करेंगे एक बटा नो थोड़ा सा अलग टाइप का क्योंकि इसमें ऐसे दो अंक नहीं मिलेंगे जिनका गुड़ा करने पर नो प्राप्थ हो और घटाने पर एक प्राप्थ हो तो हम एक बटा 6 को लिख सकते हैं एक बटा 2 माइनस एक बटा 3 द्यान से देखें एक बटा 6 को हमें बटा 2 माइनस एक बटा 3 लिख सकते हैं क्योंकि लगुत्तम लेने पर घटाने पर फिर यही एक बटा 6 आएगा तो इस तरह इसको लिख सकते हैं एक बटा 3 माइनस एक बटा 4 प्ल 1 बोटा, 7 minus 1 भोटा, 8 plus 1 भोटے, 8 minus 1 भोटा, 9. क्योंकि आँग 9 बाततर बाततर तक हमें पहुचना था. तो अब यहां से आप देखrorsик हैं, तो यहां से यह सब कटते जाएंगे, यह सब कटते जाएंगे, यहां तक कट जाएगा. बचेगा एक बटे नौ प्लस एक बटे दू माइनस एक बटा नौ यह लास्ट वाला माइनस एक बटे नौ प्लस एक बटे नौ भी कट गया आगया आपके एक बटे दू यही आपका पहला विकल्प एक बटे दू वाला सही है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का ये पाच्छो सवाल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और अब तो आप वीडियो को लाइक सेर जरूर करेंगे